तो एपिसोड वन के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं एक छोटे से बच्चे को जिसका नाम था गोजो अरे नहीं सातूरो गोजो नहीं इस बन्दे का नाम है वकाना गोजो और गोजो एक हीना डॉल को बहुत ही बारिकी से देख रहा होता है ऐसे जैसे कि वो उसके पिछले जनम का प्यार हो खैर और बोल रहा होता है कि यह बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है और फिर उस बच्चे के ग्रेंटपा बोलते हैं कि हाँ यह हमारा फैमिली बिजनस है और यह तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आई ना उसके बाद वो बच्चा बोलता है कि हाँ यह मुझे बहुत ही अच्छी लगी यह दुनिया की सबसे अच्छे चीज है उसके बात के सीन में दिखाया जाता है कि वो लड़का एक कागस को रोल करके बार-बार हीनडॉल का फेस बिनाता है और उसको दूसरी हीनडॉल से कंपेर करके मनी मन गुलचर्रे उडाता है आगे एक लड़की उसको देखके बोलती है कि तुम बुसरी वाले हो मनब तुम ये क्या कर रहे हो तुम एक लड़के हो के हीनडॉल के साथ खेलते हो ये बहुत बोरी बात है और उसका काट के वहाँ से चली जाती है एंड दिन हमें एपिसोड की ओपनिंग दिखाई जाती है और हमें एक बाए फिर से बोल रहा हूँ आगे एपिसोड के बारे में जानने के पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज बीशोर तो लाइक दे वीडियो एंड सब्सक्राइब दे चैनल इफ यारंट आरेडी और दोंट फॉरगेट तो हिट दे बेल इकन कस बेल इकन इस गूट सो लेट श्टार्ट उसके बाद दिखाया जाता है कि एक लड़का बेट पे होता है और नीन से जाग जाता है तब हमें पता चलता है कि अब तक जो हम देख रहे थे वो एक पास्ट का सीन था और हम प्रेजेंट में आ गये हैं उसके बाद लड़का बोलता है गूट मॉर्निंग और वो एक हिनडॉल से बात कर रहा था इसका मतलब लड़का वही छोटा लड़का है जो पास्ट में हिनडॉल से अपसेश्ट हुआ था यानी वकाना गोजो और आगे की सीन में हम देखते हैं कि वो लड़का नीचे आके कहता है गूट मॉर्निंग ग्रेंट पा और उसके ग्रेंट पा भी गूट मॉर्निंग कहते हैं उसने जवाब दिया कि रात को मैं थोड़ा लेट हो गया था क्यूंकि मैं काम कर रहा था बट कोई बात नहीं मेरी नीन पूरी हो गई है फिर ओ लड़का कहता है कि मैं कितना भी ट्राय कर लूँ आपकी जैसी हीनडॉल नहीं बना सकता जिस पर उसके ग्रैंटपा कहते हैं कि कोई दोस्त नहीं था फिर अपने ग्रैंटपा से कहता है कि हाँ मेरे एक नहीं दो नहीं मतलब कई सारे दोस्त हैं बट इन रेयलिटी हाई स्कूल में भी उसका एक भी दोस्त नहीं था उसने बस अपने ग्रैंटपा का दिल रखने के लिए जूट बोला फिर ग्रैंटपा main character का face देख के डर जाता है और बोलता है अरे मैंने गलती से तुम्हें कोई और समझ लिया और वाहां से भाग जाता है आगे हमारा main character class में बैठ के सोच रहा होता है कि मेरा एक भी दोस नहीं है मैं high school में आ चुका हूँ बट अभी तक मेरे पास एक भी दोस नहीं है क्यूंकि ये मेरा ड्रीम है कि मैं हीना डॉल्स को मनाऊंगा और बेंचूंगा। मुझे हीना डॉल्स मनान में बहुत खुशी मिलती है। बट तभी भाई के साथ एक मिराकल होता है। और वो मिराकल ये था, एक लड़की जोर से उसकी तरफ आके गिरती है। और इसका सिर जोर से डेस्क के कॉर्नर पर लगता है। तभी उस लड़की के दोस्त उसको पूछते हैं, मरीन तुम ठीक तो हो। तभी उड़की उठती है और उठके बोलती है, ओ सौरी सौरी मैं गलती से तुम्हारे उपर आके गिर गई। तुम ठीक तो हो ना गोजकुन? जिसमें हमारा मेन केरेक्टर बोलता है, कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ। तभी उड़की उसको बोलती है, हे, तुम्हारे हाथ पे क्या हुआ है? और उसका हाथ पकड़के कहती है, ये कट कैसा है? और तब वो लड़का उसका हाथ जोर से हवा में उच्छाल देता है, और नरोस होके कहता है कुछ नहीं, बट तभी उसको रिलाइज होता है, कि ये ठीक नहीं, और मन में सोचता है, कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, आगे वो लड़की अपने फ्रेंड से बात करते ह तब वहाँ से निकल जाती है, उस लड़की की एक फ्रेंड उसको पूछती है, तुम एक लड़के को डेट कर रही थी ना, उसका क्या हुआ, वो दिखने में भी स्मार्ट और होट था, तब हमें पास्ट का सीन दिखा जाता है, उसमें उस लड़की का बी अफ उसको बोलत जिस पग्रका फेस तो ऐसा हो जाता है, जैसे उसकी बॉड़ी से सूल ही निकल गई हो, फिर हमें प्रेजेंट के सीन में ला आ जाता है, और तभी मरीन की एक दोस्त कहती है, वैसे भी जब कोई मरीन पर लाइन मारने जाता है, तो मरीन आईस कुईन बन जाती है, तभी मरी मरीन की एक दोस्त उसको बोलती है तुमने ऐसा क्यों किया जिस पे मरीन कहती है कि वो लड़का मेरी फीलिंग्स को समझी नहीं रहा था इसलिए I mean कि उसके कुछ बोलने से पहले उसे पज़ा था कि ये कुछ ऐसा था जो मुझे पसंद था और लोगों को कभी भी किसी का मजाक नहीं होडाना चाहिए अगर उन्हें कोई चीज पसंद है तो Marine की यही बात हमारे main character Gojo को बहुत ही अच्छी लगती है वो अपने मन में कहता है कि यहाँ इस class में कोई ऐसा भी है जो मुझे से एक अलग ही दुनिया में रहता है और वहाँ वो जो है उसके लिए लोग उसको accept करते हैं वहाँ रहना कितना comfortable रहता होगा फिर आगे की scene में हम देखते हैं कि हमारे main character कुछ benches staff कर रहा होता है और दो लड़के उसको बोलते हैं क्या सच में तुम ये काम कर लोगे न हमें थोड़ा काम है और thanks के लिए हम तुमारे लिए किसी दिन कुछ drink ले आएंगे और हमारे main character बोलता है कि हाँ ठीक है आगे हमारा main character class में अकेला होता है और सोचता है कि अभी अकेले मुझे बहुत अच्छा लग रहा है I mean फालतू के conversation में नहीं फसना पड़ेगा और किसी से बात भी नहीं करनी पड़ेगी इसलिए मुझे हाँ अकेले ठीक लग रहा है तब ही वहाँ जिसपे marine कहती है कि it's obvious मैं cleaning कर रही हूँ फिर marine बोलती है कि वो bathroom गई थी तो आने में थोड़ा late हुआ क्या सारी लोग घर चले गए फिर हमारा main character बोलता है कि हाँ सब लोग चले गए शायद उन्हें कोई काम था तब ही marine कहती है कि कहीं वो तुम्हार advantage तो नहीं ले रहे ज जिसपे gojo कहता है कि शायद जिसपे marine बोलती है कि लोग सारा काम तुम्हें दे के चले गए और तुम्हें बुरा भी नहीं लग रहा जिसपे marine कहती है कि हाँ लगता तो होगा ही लेकिन तुम्हें उनको मना करना चाहिए था जिसपे gojo कहता है कि उन्होंने कहा कि मैं reliable इसलिए मुझे ठीक लगा तब ही मारीन कहती है वो लोग बस तुम्हें यूज कर रहे हैं तुम्हें जो करने का मन ना हो उसके लिए तुम्हें हावी नहीं करनी चाहिए तुम्हें कभी तो अपने बारे में भी सोचना चाहिए कि तुम्हारी फिलिंग्स क्या है और फिर मारी नुहां से चली जाती है नेक्स सीन में हमारा मेन कैरेक्टर घर पे सिलाय मशीन पे कुछ काम कर रहा होता है और तभी वो शाउट करता है जिस पर उसके ग्रेंटपा चिलाते हुआ कि बोलते हैं क्या हुआ जिस पर हमारा मेन कैरेक्टर कहता है कि फिर से मेरी थोड़ी उंगली कट गई ग्रेंटपा कहते हैं कि ठीक है तुम रुको मैं बैंडेज लेके आता हूँ अब गोजो जिस मशीन पे काम कर रहा होता है वो खराब हो गई होती है और जब वो ये बात अपनी ग्रेंटपा को बताता है तो उसकी ग्रेंटपा बोलते हैं ठीक है मैं एक नई मशीन ले आऊंगा आगे हमारा मेन कैरेक्टर अपने हाथ को देख के सोच रहा होता है कि मैं हीना डॉल कम्प्लीट नहीं कर पाऊंगा और तभी उसको एक आईडे आता है नेक्स सीन में हमारा मेन कैरेक्टर स्कूल की सिलाई मशीन यूज़ कर रहा होता है और बोल रहा होता है कि आज तुम्हारा आउटफिट कम्प्लीट हो जाएगा और वो इस हीना डॉल को देखके मन हीमान गुल छर्रे उड़ाने लगता है तभी वहां मारीन आ जाती है और एक दूसरे को देखकर उन दोनों का रियक्शन कुछ ऐसा होता है कि उन दोनों ने किसी भूत को बेड़ी पीते हुए देख लिया हो तभी हमारा मेंन केरेक्टर बोलता है कि टागावासान और उसके हाथ से हीना डॉल नीचे गिर जाती है और वो जल्दी से उसको उठा के बोलता है सौरी क्या तुम ठीक हो तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न ये सब वो लड़की यानि मारीन देखती है और उसका रियक्शन बहुत सी ज़्यादा डरावना हो जाता है जिसको देखकर हमारा मेंन केरेक्टर सोचता है कि अभी तो मैं गया मेरे बचने के कोई चांसेस नहीं बट तभी हो लड़की कहती है ये तो ओसम है तुम तो सिलाय मशीन चला रहे हो फिर हमारा मेंन केरेक्टर बोलता है कि हाँ ये हमारा फैमिली बिजनस है मैं बच्पन से हीना डॉल्स बनाता हूँ फिर ओ लड़की उसके हाथ में उस हीना डॉल को देखके कहती है अरे तुम्हारे हाथ में जो हीना डॉल है वो दिखाओ ये तो बहुत खूपसूरत है और इसकी आईस बहुत सुंदर है जैसे स्पारकल कर रही हो क्या तुम मेरी लिए भी इसके जैसे कलोट्स बना सकते हो और तभी वो लड़की अपने कपड़े उतारने लगती है हमारा मेंन केरेक्टर सोचता है कि ये क्या कर रही है वो लड़की हमारे मेंन केरेक्टर को दूसरी साइट देखने को बोलती है और अपने ड्रेस उतारती है उसने अंदर कुछ ब्लैक सी ड्रेस पहनी होती है और वो दिखाते हुए हमारे मेंन केरेक्टर को बोलती है क्या address ठीक है जिसपे हमारा main character बोलता है कि तुम्हें ये क्या पहना है और फिर वो लड़की उसको फोन में एक फोटो दिखाती है और कहती है क्योंकि मुझे इसके जैसा अब दिखना है क्या मैं इसकी यसी दिख रही जिसपे हमारा main character बोलता है बिलकुल नहीं तुम इसकी यसी नहीं दिख रही हो और हमारा main character उसके address को चेक करते हुए बोलता है कि यहां से सिलाई ठीक नहीं है और यहां के cuts ठीक नहीं है यहां से rolls नहीं हुए है और जब हमारा main character मारीन को देखता है तो वो रोने लग गई होती है वो देखकर हमारा main character बोलता है I am sorry, मैंने तुम्हें रुला दिया I am really, really sorry तुम चाहो तो इसके लिए मेरा murder भी कर सकती हो जिसके मारीन बोलती है कि कोई बात नहीं इसके लिए तुम्हारा murder क्या करना मुझे तुमसे कुछ काम है जिसके मैं तुम्हें पैसे भी दूँगी मुझे cosplay बनाना है वो जो मांगा और एनिमेस के daily shows आते हैं मैं उसके जैसे दिखना चाहती हूँ और हमारे main character का हाथ पकड़ के कहती है क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो मैं और किसी को नहीं जानती इसलिए तुम्हारी मदद मांग रहे हूँ फिर हमारा main character सोचता है कि केटा गावसान ने मेरी hobby के लिए मुझे appreciate किया तब ही वो मारीन से कहता है कि ठीक है मैं मदद करूँगा ये सुनके मारीन बहुत खुश हो जाती है और खुशी से उचलने लगती है और बोलती है कि अब मैं Shizuku Tan बन सकती हूँ अब Shizuku Tan उसकी favorite manga या शायद anime में से favorite character था और फिर वो कहती है और मेरा dream पूरा हो जाएगा जिसमे हमारा main character उसको promise करता है कि वो उसको cosplay का costume बना के जरूर देगा और यहीं पर episode 1 खतम हो जाता है अब ये anime मुझे तो बहुत अच्छा लगा इसका character design बहुत अच्छा है और इसका animation भी बहुत ही beautiful है और तो इसकी main female character भी काफी hot, sexy and beautiful I mean, I mean बहुत ही cute and beautiful है अब समझा करो दिल की भावनाएं कभी-कभी मुझे बह जाती है तो ये था my dress up darling anime series के episode 1 का explanation अब आप हमें comment करके बता सकते हैं कि next आप किस anime series या anime movie का explanation देखना चाते है हम पूरा try करेंगे कि आपके requested topic का explanation आपको serve कर सके अब अगर आप demon slayer Mugen Drenark के episode का explanation देखना चाते है तो description में दीएगए वीडियो के link पे click करके आप check out कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप black lore में दिखे आस्ता के तीनों anti magic demon swords का explanation देखना चाते हैं तो उसका link भी description में मिल जाएगा वहाँ से आप check out कर सकते हैं अब आप सब तो देखी सकते हैं कि इस वीडियो को बनाने में कितनी मेहनत लगी है तो अगर ये वीडियो आप सबको ज़रा भी पसंद आई हो तो इसे like और share करें और इसे contents के लिए हमाई चनल को subscribe करें सो आज के लिए बस इतना ही हम जल्दी लोटिंग एक नई वीडियो के साथ तिल देन कीप वाचिंग एंटीक सान सायोनारा याँ अगए सायोनारा झाल सुझे वाचिंग स्टिए लोब मेचा अगला जह एका कार भीच्टाव आदे सायोनारा घ्याँ प्लाव कार ऑग्त श्रवरा स्टिए लोब स्ट्वराण याँ